रोहित भाई पांच सेकंड पहले मेरी बात को सुन लो। गाइज देखो ये जो चीजें आप देख रहे हो ना, लाइक गोरिल्ला हो गया, न्यू कार्स, हेलीकॉप्टर्स वगैरह, ये सिर्फ मैंने एंटरटेनमेंट के लिए ऐड करी है। एक्चुअल में आपको ये गेम के अंदर देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। लेकिन आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको इससे भी ज्यादा खतरनाक CECRET CHEAT CODE बताने वाला हूँ। So let's start the video. तो सबसे पहले गाइस डायनासोरस के CECRET CHEAT CODE आते हैं और काफी लोगों को ये CECRET CHEAT CODE पता ही नहीं है। तो गाइस आपको डायलर में जाना है और यहाँ पर डायल करना है फाइव जीरो। तो यहाँ पर एक वेलोसिरैप्टर आएगा, लेकिन ये आपका पेट नहीं है गाइस, ये इधर उधर अपने आप ही घूमता रहेगा। लेकिन अगर आप RGS TOOL में इसका CECRET CHEAT CODE डालते हो ना तो बहुत ही कमाल की चीजें करके दिखाता है। वो चीजें क्या है गाइस मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। इसके अलावा गाइस अगर आप फाइव वन डायल करते हो तो यहाँ पर जो टी रेक्स डायनासोर जो कि हमें जुरासिक पार्क के अंदर देखने को मिलता था, अब आप इसको स्पॉन कर सकते हो मोबाइल से। तो फाइव वन डायल करने पे ये आएगा। उसके बाद अगर आप फाइव टू डायल करते हो ना तो गाइस आपको एक और न्यू डायनासोर जिसका नाम है स्पाइनोसोरस वो आपको देखने को मिलेगा, जो कि यार काफी ज्यादा खतरनाक डायनासोर है। आगे इसके बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर फाइव थ्री डायल करते हो ना तो एक और डायनासोर आएगा जो कि है ब्रैकियोसोरस, और ये अब तक का सबसे ज्यादा बड़ा डायनासोर है। पूरे इंडियन बाइक गेम के अंदर इससे बड़ा एनिमल अभी तक ऐड नहीं हुआ है गाइस, ये सबसे बड़ा डायनासोर है। तो ये थे गाइस डायनासोरस के CECRET CHEAT CODE. All right guys, अब आते हैं अपने पालतू जानवर जो कि हमें फॉलो करते हैं, हम उनके ऊपर बैठ भी सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पर फाइव जीरो फाइव जीरो डायल करते हो ना तो वेलोसिरैप्टर आएगा, लेकिन ये वाला जो वेलोसिरैप्टर है ना पहले वाले से अलग है। ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं अभी आपको पता चल जाएगा। उसके बाद अगर आप टू हंड्रेड डायल करते हो ना डायलर में तो यहाँ पर आपको एक घोड़ा देखने को मिलेगा, और छह सौ डायल करते हो तो आपको एक कुत्ता भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन इसमें वेलोसिरैप्टर में खास बात यह है कि इसके ऊपर आप बैठ सकते हो, इसके अलावा आप एनपीसी को इससे कटवा भी सकते हो और एनपीसी मर भी जाता है। खैर गाइस ये काफी पुराना अपडेट है, काफी लोगों को पता होगा, लेकिन इस अपडेट के अंदर एक बहुत ही खतरनाक चेंजेस हुआ था। अगर आप डॉग के पास जाते हो ना, ऑल राइट, यहाँ पे बैठने का ऑप्शन ही नहीं आ रहा, ओके इस साइड से आता है यहाँ पर, तो यहाँ पर आप डॉग के ऊपर बैठ सकते हो। पहले आप है ना डॉग के ऊपर नहीं बैठ सकते थे, लेकिन अब फाइनली NEW UPDATE के बाद इसके ऊपर आप बैठ सकते हो। इतना ही नहीं गाइस, आप किसी एनपीसी को कटवा भी सकते हो। जैसे कि ये देखो यहाँ पर ये एनपीसी खुला घूम रहा है और यहाँ पर डॉग ने एक बाइट दो बाइट में यहाँ पर एनपीसी को खत्म कर दिया। पहले सिर्फ डॉग आपको फॉलो करता था, लेकिन अब भाई आप इसके ऊपर बैठ भी सकते हो। अब आती है गाइस सीक्रेट कार्स के चीट कोड। तो सबसे पहले गाइस एक न्यू थार ऐड हुई थी, आप सभी को पता होगा, उसका चीट कोड है नाइन वन नाइन वन। ये डायल करोगे भाई न्यू वाली थार आ जाएगी। इसके बाद पुरानी वाली थार के लिए आपको नाइन जीरो नाइन जीरो डायल करना है, ये पुरानी वाली थार भी जो कि मॉडिफाइड रहती है ये भी आ जाएगी। उसके बाद अगर आप डायल करते हो ट्रिपल एट जीरो तो यहाँ पर हमर कार आएगी जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल कार है। और गाइस ये वाली कार में आप है ना पीछे की साइड में सामान भी लोड कर सकते हो। अब बात करते हैं देसी गाड़ी की जो कि ये बोलेरो, उसका चीट कोड है थ्री वन डबल जीरो। उसके बाद गाइस double two double four dial करते हो तो सुपर आएगी जो कि मेरी तो फेवरेट कार है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर eight one two three dial करते हो तो मस्टेंग आएगी। उसके बाद double eight double one dial करते हो तो फरारी आने वाली है। और गाइस अभी तो बस देखते जाओ। उसके बाद अगर आप डायल करते हो ना ट्वेंटी ट्वेंटी तो आपके सामने आएगी एंडवर। और भाई अभी तो अंबार लगने वाले हैं गाड़ियों के। उसके बाद गाइस अगर आप डायल करते हो वन डबल जीरो वन तो यहाँ पर आपके सामने आएगी लीजेंडर।
और अगर आप डायल करते हो वन थाउजेंड तो फॉर्चूनर भी आ जाएगी। उसके बाद double six double six dial करते हो ना तो भाई रेंज रोवर आएगी, जो कि आती पता नहीं बार बार उछलती है। और अगर आप तीन सौ डायल करोगे तो टार्जन the wonder car आने वाली है। और उसके बाद अगर आप फोर थाउजेंड डायल करते हो ना तो ओल्ड वाली पोर्ट से आएगी। ट्रिपल थ्री डायल करोगे तो यहाँ पर स्कॉर्पियो क्लासिक आएगी। ट्रिपल फोर डायल करते हो तो स्कॉर्पियो एस इलेवन आ जाएगी। अब थोड़ी महंगी गाड़ियों की बात करते हैं। अगर आप यहाँ पर दो हज़ार डायल करते हो तो भाई आपके सामने आएगी रॉल्स रॉयस। उसके बाद अगर आप आठ सौ डायल करते हो तो आपके सामने आएगी बुगाटी वर्जन टू। उसके बाद नौ सौ डायल करते हो तो आएगी सुपर कार कॉनिक सैग। उसके बाद अगर आप पाँच सौ डायल करते हो तो भाई ओडी आने वाली है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर double three double three dial करते हो तो यहाँ पर लैम्बोर्गिनी वर्जन वन आएगी। सेवन हंड्रेड डायल करते हो भाई लैम्बोर्गिनी वर्जन टू आ जाएगी। इसके बाद गाइज अब आती है इमरजेंसी व्हीकल्स। तो गाइज अगर आप मोबाइल में डायल करते हो वन हंड्रेड तो गाइज पुलिस कार आने वाली है। और गाइज पुलिस कार में अपडेट ये हुआ कि आप इसको स्पॉन करते हो तो सायरन नहीं बजेगा। उसके बाद अगर आप 101 डायल करोगे तो एक और पुलिस कार आएगी, दो पुलिस कार है टोटल गेम के अंदर। और ये रही गाइज अपनी सारी की सारी super cars, Indian cars and जितनी भी कार्स मैंने यहाँ पर स्पॉन करी है। ये देखो यहाँ पर Tarzan, Range Rover, Endeavour, Fortuner, Legender, भाई साहब फरारी वगैरह सब कुछ ऐड कर दिया यहाँ पर। और सबसे फेवरेट गाइज दोनों के दोनों थार भी अपनी आ चुकी है। तो ये थे सारी कार्स के CHEAT CODE। अब आते हैं गाइज हैवी व्हीकल्स के CHEAT CODE, जो कि यार एकदम भारी भारी होते हैं ना। तो सबसे पहले गाइज आती है जेसीबी। अगर आप यहाँ पर double six double seven dial करोगे तो जेसीबी आ जाएगी। उसके बाद अगर आप डायल करते हो ना फोर जीरो फोर जीरो, ठीक है, तो टैंक आएगा जो कि कितना ज़्यादा हैवी होता है आप सभी को पता है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर one two one two dial करते हो तो एक ट्रक आएगा, लेकिन इसका ट्रेलर नहीं आएगा साथ में। लेकिन अगर आप zero one two one two dial करोगे ना तो ट्रक के साथ में भाई ट्रेलर भी आने वाला है। ये देखो कितना ज़्यादा बड़ा ट्रक हो गया। उसके बाद अगर आप सिक्स जीरो सिक्स डायल करोगे तो फायर ट्रक भी आ जाएगा। तो ये थे गाइस चार पांच heavy vehicles like fire truck, trailer with truck और यहाँ पर टैंक और जेसीबी, ये सबसे ज़्यादा हैवी व्हीकल्स हैं। अब आते हैं गाइस मॉन्स्टर ट्रक। अब यार मॉन्स्टर ट्रक को स्विमिंग पूल में इसलिए स्पॉन कर रहा हूँ because यहाँ पे जंप नहीं करते हैं। तो अगर आप जीरो थ्री हंड्रेड डायल करते हो तो यहाँ पर टार्जन मॉन्स्टर ट्रक आने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरा वाला मॉन्स्टर ट्रक भाई यहाँ पे जाना पड़ेगा मुझे थोड़ा सा आगे बस, ओके। तो अब आपको डायल करना है जीरो वन थाउजेंड, ठीक है। ये आप डायल करोगे तो यहाँ पर लीजेंडर मॉन्स्टर ट्रक आएगा। ये थोड़ा सा जंप करा, बाकी बाकी नहीं करते हैं गाइस। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डायल करते हो जीरो नाइन हंड्रेड तो कोनिक्स एक वाला मॉन्स्टर ट्रक भी आ जाएगा। यहाँ पर टोटल कितने मॉन्स्टर ट्रक है आज आपको पता भी चल जाएगा, तो देखते रहो गाइस। उसके बाद अब यहाँ पर स्पॉन करना पड़ेगा थोड़ा सा दूर, ओके। चलो यहाँ पर स्पॉन करते हैं। जीरो सेवन हंड्रेड डायल करते हो तो भाई लैम्बोर्गिनी आएगी, लैम्बोर्गिनी वाला मॉन्स्टर ट्रक आएगा। और लैम्बोर्गिनी का जो वर्जन टू है ना उसको भी आप स्पॉन कर सकते हो। उसके लिए आपको zero double three double three dial करना होगा तो वो भी आ जाएगा। फिलहाल के लिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा बताता हूँ आपको। Zero nine zero nine zero dial करोगे तो थार वाला मॉन्स्टर ट्रक आएगा, ठीक है। ये थार भी आ गई आपकी। उसके बाद अब आते हैं लास्ट टू मॉन्स्टर ट्रक, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर जीरो हंड्रेड डायल करते हो ना तो पुलिस कार वाला मॉन्स्टर ट्रक भी आ जाएगा। अब एक लास्ट मॉन्स्टर ट्रक बचा है, अगर आप यहाँ पर zero one zero one dial करते हो ना तो एक और पुलिस कार वाला जो मॉन्स्टर ट्रक है वो भी आ जाएगा। तो यहाँ पर एक मुझसे छूट गया है जो कि है zero double three double three वाला। बाकी सारे मॉन्स्टर ट्रक आप देख सकते हो यहाँ पर।
सारे के सारे टोटल आठ मॉन्स्टर ट्रक I think होते हैं। अब गाइस मैं आपको और भी CECRET CHEAT CODE बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा ब्रेक। अब गाइस आगे बढ़ने से पहले काफी लोग मुझे पिछली वीडियोस की कमेंट में पूछ रहे थे, भाई अभी हम यहाँ पर स्टूडेंट है या फिर कॉलेज या फिर जॉब कर रहे हैं, तो प्लीज कुछ ऐसा अर्निंग सोर्स बताओ जिसमें हम अपनी एक्स्ट्रा अर्निंग कर पाए। तो गाइस आपके लिए काफी रिसर्च करने के बाद मुझे एक बहुत ही खतरनाक इंडियन गेमिंग कंपनी मिली है जो कि एमजीए और आईटेक लैब जैसी ट्रस्टेड सोर्स से वेरीफाइड है। और जैसे आप इसमें साइन अप करोगे तो गाइस इंस्टेंटली आपको पांच सौ रुपीज मिल जाएंगे। और इसमें गेम है कॉइन फ्लिप का, उसमें आपको बताना है हेड आएगा या फिर टेल। और अगर आप एकदम परफेक्ट बता देते हो ना तो आपको 500 की जगह हजार भी मिल सकते हैं। और यहाँ पर देखो मुझे 460 मिले। चलो गाइस अब टोटल अमाउंट को विड्रॉ करते हैं। ये देखो गाइस इंस्टेंटली नौ सौ रुपए मेरे अकाउंट में आ चुके हैं। अब जैसे कि गाइस आपने देखा भाई इतने कम टाइम में इतने पैसे अपन को मिल चुके हैं, तो भाई आप अपना आधा घंटा लगा के यहाँ पर चार से पांच हजार रुपए भी कमा सकते हो। और गाइस ये ऑफर है ना अब एंड होने ही वाला है, तो जल्दी से मेरा प्रोमो कोड टीऑक्स यूज करो। वेबसाइट और ऐप का लिंक पिन कमेंट में जाकर डाउनलोड करो। तो गाइज अब बारी यहाँ पर फ्लाइंग व्हीकल की। अभी तो देखते जाओ कितना मजा आने वाला है। तो गाइज अगर आप ट्रिपल फाइव डायल करते हो ना तो यहाँ पर एक प्लेन स्पॉन हो जाएगा येलो कलर का, जो कि आपको एयरपोर्ट के ऊपर भी देखने को मिलता है, सभी को पता होगा। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डायल करते हो एट थाउजेंड, आठ हजार डायल करते हो तो हेलीकॉप्टर आ जाएगा, जो कि न्यू है एकदम। और अभी तो यहाँ पर दो फ्लाइंग व्हीकल्स और है। अगर आप यहाँ पर थ्री टू जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर जी टी ए फाइव वाला जेट पैक आ जाएगा। इसके अलावा गाइज अगर आप थ्री थ्री जीरो डायल करते हो ना तो जी टी ए सन एंड्रियास वाला जेट पैक भी आ जाएगा। अब मैं आपको सारे बारी बारी करके दिखा देता हूँ। ये देखो ये मिनी जेट पैक हो गया। उसके बाद ये है गाइज जी टी ए फाइव वाला जेट पैक, और इसके बगल में है गाइज हेलीकॉप्टर, और सबसे लास्ट में प्लेन। तो सारे फ्लाइंग व्हीकल के चीट कोड मैंने आपको बता दिए। अब बारी है गाइज बाइक्स की, और सारी की सारी बाइक्स बताने वाला हूँ, स्पेशल व्हीकल्स भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आप 9000 डायल करते हो ना तो गाइज आपकी देसी गाड़ी जो कि है स्प्लेंडर वो आ जाएगी। उसके बाद अगर आप डायल करते हो 6021 तो गाइज सुपर स्प्लेंडर भी आ जाएगी, मतलब कि दोनों देसी बाइक आ चुकी है अपने। इसके बाद अगर आप ट्रिपल नाइन डायल करते हो ना तो यामाहा वी मैक्स आ जाएगी। ट्रिपल एट डायल करते हो तो भाई यामाहा मतलब वो एफ जेड टेन आ जाएगी। उसके बाद अगर आप जीरो जीरो वन फाइव डायल करते हो ना तो भाई यहाँ पर आएगी आर वन फाइव। उसके बाद गाइज अगर आप फोर टू वन फाइव डायल करते हो तो गाइज ड्यूक आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद इसके बाद अगर आप यहाँ पर डायल करते हो डबल सेवन डबल सेवन तो यहाँ पर ड्यूक टू हंड्रेड भी आ जाएगी। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डबल एट डबल एट डायल करते हो ना तो भाई ड्यूक ट्वेल्व नाइनटी भी आ जाएगी। फाइव थाउजेंड डायल करने पर यहाँ पर पल्सर आर एस टू हंड्रेड आ जाएगी, और वन टू इलेवन डायल करने पर यहाँ पर पल्सर आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद अगर आप वन टू वन जीरो डायल करते हो ना तो भाई यहाँ पर के टी एम आ जाएगी। उसके बाद अगर आप यहाँ पर double one nine zero dial करते हो तो यहाँ पर के टी एम ग्यारह नब्बे भी आ जाएगी। सारी के टी एम पल्सर वगैरह सब दिखा देगा। फोर जीरो फाइव जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर अपाचे आने वाली है। उसके बाद ट्रिपल सेवन डायल करोगे तो डुकाटी आएगी, ठीक है, Ducati Diavel. Triple six dial करोगे तो यहाँ पर बनेली टी एन टी आ जाएगी।
उसके बाद गाइज अगर आप यहाँ पर 400 डायल करते हो तो जेड एक्स टेन आर आने वाली, जो कि मेरी फेवरेट बाइक है, इसको चलाता हूँ मैं। 3000 डायल करते हो तो यहाँ पर निंजा एच टू आर आएगी, जो कि आपकी फेवरेट है। 7000 डायल करते हो तो हायाबुसा आ जाएगी। Double nine double nine dial करते हो तो बुलेट आ जाएगी। तो ये थी नॉर्मल व्हीकल्स, मतलब नॉर्मल सारी की सारी बाइक्स मैंने आपको दिखा दी है, जिसमें सुपर बाइक्स भी है। लेकिन अब बारी है गाइस स्पेशल बाइक्स की। पहले आप ये सारी बाइक्स को देख लो जो कि नॉर्मल बाइक्स है, पल्सर हो गई वगैरह सारी बता दी है गाइस मैंने सारी की सारी। अब बताते गाइस स्पेशल बाइक्स। तो गाइस सबसे पहले गाइस आती है यहाँ पर बाईसाइकिल। तो उसके लिए आपको डायल करना है डबल वन डबल वन, तो यहाँ पर एक साइकिल आ जाएगी, ठीक है, ये स्पेशल व्हीकल है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर डबल जीरो डबल जीरो डायल करते हो तो यहाँ पर आपको हीरो प्लेजर भी देखने को मिल जाएगी, जो कि स्कूटी है। उसके बाद अगर आप double four double four dial करते हो तो यहाँ पर आएगी कोबरा बाइक, कितनी यूनिक बाइक है ना ये। उसके बाद अगर आप यहाँ पर सिक्स थाउजेंड डायल करते हो तो आपको ट्रॉन बाइक देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी खतरनाक लगती है। अब गाइस सबसे भारी व्हीकल जो कि है डबल फाइव डबल फाइव से आती है गोस्ट बाइक, इसमें तो आग ही लगती है भाई साहब। और सबसे लास्ट स्पेशल व्हीकल है double two double two dial करोगे तो यहाँ पर ए टी वी बाइक आ जाएगी, जो कि फोर व्हीलर बाइक है। तो ये रही गाइस सारी की सारी स्पेशल बाइक्स। तो गाइस अभी तक गाड़ियों के जितने भी चीट कोड थे ना वो सारे मैंने आपको बता दिए, लेकिन काफी सारी चीजें अभी बाकी पड़ी है, लाइक RGS टूल वगैरह, प्लेयर के चीट कोड, सब कुछ बताता हूँ गाइस एक एक करके। तो गाइस अब आते हैं एनपीसी एंड ऑब्जेक्ट के चीट कोड। तो सबसे पहले गाइस ऑब्जेक्ट के चीट कोड बताता हूँ। तो अगर आप ओनली जीरो डायल करते हो ना तो आपको यहाँ पर गैस टैंक देखने को मिलेंगे, और गैस टैंक भाई साहब एक के ऊपर एक के ऊपर एक आते हैं। उसके बाद अगर आप डबल जीरो डायल करते हो तो आपको फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा, जो कि सिंगल स्पॉन होता है। अब बात करते हैं गाइस एनपीसी के चीट कोड की, ठीक है। तो नॉर्मली आपको देखो यहाँ पर कुछ एनपीसी दिख रहे होंगे, एक दो तीन, तीन एनपीसी आपको टोटल दिख रहे होंगे पूरे गेम के अंदर, ठीक है। लेकिन अगर आप एक चीट कोड डायल करते हो ना one two three four five, तो यहाँ पर टोटल छः एनपीसी स्पॉन हो जाएंगे। मैं आपको दिखाता हूँ, देखो एक वहाँ हो गया, एक यहाँ पर है और एक सामने है, तीन एनपीसी और स्पॉन हो चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर गाड़ियाँ देखो अभी आपको सिर्फ दो ही देखने को मिल रही होगी, सिर्फ दो गाड़ियाँ देखने को मिल रही होगी, तो इनको भी आप इंक्रीज कर सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या चीट कोड डायल करना है, आपको उल्टा चीट कोड लाइक यहाँ पर five four three two one, ये चीट कोड आप डायल करोगे तो यहाँ पर गाड़ियाँ भी दुगनी हो जाएगी, यानी कि चार गाड़ियाँ आपको देखने को मिलेगी। देखो एक वहाँ पर, एक वहाँ पर है और एक वो रही और एक ये ग्रीन वाली लैम्बोर्गिनी। यहाँ पर टोटल चार गाड़ियाँ हो चुकी है। अब गाइस यहाँ पर एनपीसी का एक लास्ट चीट कोड है जो कि ज़ॉम्बी वाला चीट कोड। तो उसके लिए आपको क्या डायल करना है यहाँ पर ट्वेंटी थर्टी। जैसे ही आप ये डायल करोगे ना तो गाइस आपके आसपास जितने भी एनपीसी स्पॉन हो रहे थे ना वो ज़ॉम्बी में कन्वर्ट होने लगेंगे। ये देखो भाई साहब मुझे ज़ॉम्बीज अब मारने आ चुके हैं। तो गाइज आप इनको इतनी आसानी से मार नहीं सकते भाई, आपको गन निकालनी पड़ती है। और गाइज अगर आप यहाँ पर ये ज़ॉम्बीज़ को हटाना चाहते हो तो गाइज आपको वापस से ट्वेंटी थर्टी चीट को डायल करना है, ज़ॉम्बी हट जाएंगे, बट उससे काफ़ी मुश्किल होती है। इसलिए इससे बढ़िया कि गाइज आप गेम को बैक ही कर दो, यहाँ पर ये मोड ही खत्म हो जाएगा।
ऑल राइट गाइज, अब आते हैं अपने प्लेयर के CHEAT CODE, मतलब कि अपना जो कैरेक्टर है नहीं वो क्या क्या कर सकता है ये आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले गाइज इनफाइनाइट हेल्थ, अगर आप यहाँ पर 9129 डायल करते हो तो भाई आपके कैरेक्टर की जो हेल्थ है वो इनफाइनाइट हो जाएगी। लाइक मैं आपको यहाँ पर डैमेज करने की कोशिश करता हूँ, ये देखो बिल्कुल भी डैमेज नहीं हो रहा अपने कैरेक्टर को, ठीक है। तो यहाँ पर इनफाइनाइट हेल्थ अपनी लग चुकी है। अब बात करते हैं यहाँ पर सेकेंड प्लेयर के CHEAT CODE की। तो आपको जाना है फिर से डायलर में और यहाँ पर आपको डायल करना है 1215। जैसे आप ये CHEAT CODE डायल करोगे तो आपका कैरेक्टर जो है ना डबल जंप लेने वाला है, मतलब कि लॉन्ग जंप लेगा और इससे भी हाई जंप आप ले सकते हो, वो भी मैं आपको बताऊंगा। बहुत सारे CHEAT CODE है, लेकिन उससे पहले ये वाली जंप को अगर आप डिसेबल करना चाहते हो वापस से तो आपको फिर से डायलर में जाना है और यहाँ पर आपको फिर से डायल करना है 1215। तो जो लॉन्ग जंप यहाँ पर आपने लगाई थी ना वो डिसेबल हो जाएगी। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा लॉन्ग जंप, ठीक है, अल्ट्रा जंप का जो CHEAT CODE है ना वो है गाइज 1216। ये आप डायल करते हो ना तो भाई बहुत ही ज़्यादा लंबी जंप लेने वाला आपका कैरेक्टर, इतनी ज़्यादा लंबी जंप लेगा कि भाई नीचे गिरने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। इवन यहाँ पर पुलिस स्टेशन से बाहर आ चुके हैं हम। और अगर ये वाले CHEAT CODE को भी डिसेबल करना है तो आपको यहाँ पर 1216 वापस से डायल करना है, ये वाला CHEAT CODE भी डिसेबल हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर third cheat code, sorry fourth cheat code की, तो वो है स्काईफॉल। अगर आप 1120 डायल करते हो ना तो आपका कैरेक्टर आसमान से ज़मीन पर गिरने लगेगा, मतलब कि स्काई फॉल करने लगेगा। और ये इतना ज़्यादा ऊपर से गिरता है ना भाई, इसको गिरने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो ये one of the best cheat code है। अब गाइस बात करते हैं पांचवें CHEAT CODE की। अगर आप यहाँ पर 1112 डायल करते हो ना तो आपका कैरेक्टर स्लो मोशन लेवल 1 हो जाएगा। ये देखो थोड़ा सा स्लो मोशन हो गया ना। उसके बाद अगर आप फिर से यही CHEAT CODE डायल करते हो तो यहाँ पर लेवल 2 का स्लो मोशन लग जाएगा। और इसके बाद भी अगर आप यहाँ पर CHEAT CODE डायल करते हो ना 1112 का, तो यहाँ पर लेवल 3 का स्लो मोशन लग जाएगा। और अगर आपको डिसेबल करना है तो एक बार फिर से डायल करना होगा 1112। थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पर ये CHEAT CODE एक्टिवेट होने में। जैसे ही एक्टिवेट होगा यहाँ पर आपका स्लो मोशन हट जाएगा। तो यहाँ पर ये था फिफ्थ वाला प्लेयर का CHEAT CODE। उसके बाद अब यहाँ पर मून ग्रेविटी का CHEAT CODE बताता हूँ आपको। तो उसके लिए गाइस आपको डायल करना होगा 7112। जैसे ही आप डायल करोगे तो यहाँ पर मून ग्रेविटी एक्टिवेट हो जाएगी, जिससे आप गाड़ियाँ वगैरह भी उड़ा सकते हो। इसके अलावा गाइस अगर आप वापस से इसी CHEAT CODE को डायल करते हो 7112, तो यहाँ पर मून ग्रेविटी डिसेबल हो जाएगी। अब एक लास्ट प्लेयर का CHEAT CODE बताता हूँ। अगर आप यहाँ पर डबल जीरो डबल जीरो जीरो पांच बार जीरो डायल करते हो तो आपका जो प्लेयर है ना सुसाइड कर लेगा। तो गाइस ये सबसे ज़्यादा सीक्रेट CHEAT CODE है जो कि काफ़ी कम लोगों को पता है भाई, ये अपने आप ही सुसाइड कर लेता है। ओके गाइस, अब लास्ट एंड फाइनल जो कि है RGS टूल। और RGS टूल का सबसे पहला CHEAT CODE बहुत खतरनाक है। तो आपको RGS टूल में जाना है और यहाँ पर टाइप करना है AIM, एम, इसका मतलब होता है एम। तो यहाँ पर टारगेट मोड ऑन हो जाएगा और इसकी मदद से आप क्या नहीं कर सकते हो। तो सबसे पहले गाइस आपको डायलर में जाना है फिर से और यहाँ पर 1 2 3 4 5 डायल करना है ताकि आसपास थोड़े से एनपीसी स्पॉन हो जाए, ठीक है, ये वाले CHEAT CODE से। उसके बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले मैं बताता हूँ वेलोसिरैप्टर का, ठीक है। तो 50 डायल करोगे यहाँ पर आएगा वेलोसिरैप्टर। अब देखना इसका कमाल, सामने के एनपीसी जा रहा है, जैसे ही मैं उसके ऊपर यहाँ पर एक गोली फायर करूंगा ये भाई वेलोसिरैप्टर भागता हुआ जाएगा और उसको मार देगा। 2-3 शॉट लगेंगे शायद, देखो मार दिया उसको।
तो यहाँ पर जितने भी मैं डायनासोर अब स्पॉन करूंगा ना वो सारे एनपीसी को मारने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फिर से डायल करता हूँ फाइव वन, तो अपना टी-रेक्स आ चुका है। अब यहाँ पर मैं इसके ऊपर एम करता हूँ, ये देखो भाई टी-रेक्स भी इसको मारने लग गया। तो यहाँ पर दो एनपीसी मैंने मार दिए, एक वहाँ पर जा रहा है उसको भी पेलते हैं, रुको अबे रुक जा यार थोड़ा सा। ये देखो गाइस यहाँ पर जैसे ही एम लॉक करते हैं भाई डायनासोर वहां पे भाग के जाता है और भाई एनपीसी को किल कर देता है। इसमें गाइस काफी सारी सीक्रेट चीजें भी है, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस अब देखना, यहाँ पर मैं फाइव टू से यहाँ पर स्पाइनोसोरस को बुला लिया, ठीक है। ये स्पाइनोसोरस काफी ज्यादा खतरनाक है। अब सामने यहाँ पर दो एनपीसी उनके ऊपर एम करके मारा, देखो यहाँ पर भागता हुआ जाएगा और दोनों एन सॉरी एक एनपीसी को मारेगा पहले, और इसमें से एक तो मर गई और इसके ऊपर भी एम करते हैं आराम से, इतना दूर से लगता नहीं है भाई, लग जा। देखो गाइस उसको भी मारने लग गया वो। तो भाई ये तीन डायनासोर ऐसे हैं जो कि अटैक करने पर भागते हुए जाते हैं और एनपीसी को मारने लग जाते हैं। अब गाइस एक मैजिक दिखाता हूँ, यहाँ पर ये देखो टी-रेक्स के ऊपर मैंने एम करा, अब ये स्पाइनोसोरस टी-रेक्स को मारने आ रहा है। अभी देखना गाइस घमासान युद्ध होने वाला है यहाँ पे, और टी-रेक्स और ये आपस बस टी-रेक्स फाइट नहीं करेगा, बस यहाँ पर ये इसको मारता रहेगा स्पाइनोसोरस, और इसको ख़त्म कर दिया बेचारे को। अब यहाँ पर वेलोसिरैप्टर को भी मरवा देते हैं, और भाई वो तो दो शॉट में मर गया। और इतना ही नहीं गाइस, ये खुद को भी मार सकता है। ये देखो इसके ऊपर मैंने एम करा और ये खुद को ही मार के खुद ही मर गया भाई। तो भाई ये था पहला RGS टूल का चीट कोड। और गाइस वो जो ब्रेकियोसोरस डायनासोर है ना, वो किसी पे हमला नहीं करता, वो भोला भाला है। ओके गाइस अब बात करते हैं यहाँ पर second RGS tool cheat code की। तो अभी मैं शोरूम के पास में आ चुका हूँ और यहाँ पर देखो आपको सामने एक वहाँ पर कंटेनर वाला एरिया दिखाई दे रहा होगा, उस पर फोकस करना, ठीक है। तो यहाँ पर RGS टूल में चलते हैं और यहाँ पर मैं लिखूंगा R O double L roll, उसके बाद ऑन लिखूंगा ओ एन, रोल ऑन लिखूंगा। तो भाई ये देखो ये कंटेनर जो है ना, ये रैंप ऑटोमेटिकली घूमने लग जाएगा। और अगर आपको इसको ऑफ करना है तो आपको फिर से RGS टूल में लिखना होगा आर ओ डबल एल और O double F, roll off. तो यहाँ पर जिस पोजीशन में आप इसको ऑफ करोगे उसी पोजीशन में ये ऑफ हो जाएगा। अब बात करते हैं गाइस RGS टूल के तीसरे सीक्रेट चीट कोड की। तो आप अपने हाउस का कलर चेंज कर सकते हो। तो गाइस आपको जाना RGS टूल में और यहाँ पर लिखना है एच ओ यू एस ई। जैसे मैं टाइप कर रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही टाइप करना है। फिर टाइप करना है यहाँ पर C O L O R colour, house colour लिखना है। उसके बाद कोई भी कलर आपको डाल देना है, ठीक है। लाइक यहाँ पर मैं डालता हूँ ग्रीन, और आप राइट करोगे ना तो भाई ये ग्रीन कलर हो जाएगा अपना पूरा हाउस, ठीक है। इसी तरीके से आप और कलर डाल सकते हो। कलर के नाम आपको बताता हूँ, yellow, green, blue, red, grey, white. ये जितने भी कलर अभी मैंने आपको बोल के दिखाई, ये आप टाइप करते हो तो भाई सारे कलर अप्लाई होने वाले हैं। इसके अलावा एक सीक्रेट कलर भी बताता हूँ। अगर आप यहाँ पर टाइप करते हो हाउस कलर, उसके बाद आपको टाइप करना है R G B, house colour R G B, तो भाई आपका जो हाउस है पूरा आरजीबी हो जाएगा। तो काफी खतरनाक है यार ये। और गाइस जो आरजीबी कलर होता है ना, एक बार लगने के बाद हटता नहीं है। तो इसके लिए आपको ना सिंपली गेम को बैक कर देना है और जैसे आप बाहर जाओगे ना तो यहाँ पर आरजीबी कलर हट जाएगा। जो नॉर्मल कलर आपने लगाया था ना लाइक ग्रीन, वही आपको दिखने वाला है बस। और अगर आप यहाँ पर घर का कलर नॉर्मल करना चाहते हो तो आपको टाइप करना है हाउस कलर व्हाइट।
जैसे आप ये कलर टाइप करोगे और अप्लाई करोगे तो भाई आपका जो घर है वो नॉर्मल हो जाएगा बाय डिफॉल्ट। इसके अलावा आप शोरूम का कलर भी चेंज कर सकते हो। तो शोरूम कलर चेंज करने के लिए आपको टाइप करना होगा हाउस कलर। हाँ गाइस वही सेम चीट कोड जो कि आपने हाउस पे टाइप किया था, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने लिखा है हाउस कलर ग्रीन, तो ये देखो गाइस शोरूम भी अपना ग्रीन कलर का हो चुका है। मतलब हाउस के साथ में आप शोरूम का भी कलर कर सकते हो, yellow, green, blue, red, grey, white. इसके अलावा जो फोन का बैक कवर है ना उसका भी कलर आप चेंज कर सकते हो। तो उसके लिए आपको टाइप करना होगा P H O N E phone, फिर आपको टाइप करना होगा C O L O R phone colour, और इसके बाद स्पेस देके कलर का नाम भी डालना है। लाइक मैंने डाला है ग्रीन, ठीक है। और ये देखो फोन का जो बैक कवर है वो ग्रीन हो चुका है। अब कवर के टोटल कलर के नाम बताता हूँ, yellow, green, blue, red, grey, pink, white. Total आप सात कलर कर सकते हो फोन के बैक कवर को, ठीक है। यहाँ पर मैं एक और कलर आपको दिखा देता हूँ। लाइक यहाँ पर मैंने लिखा ब्लू, ये देखो फोन का जो बैक कवर है वो ब्लू कलर का हो गया। इसके अलावा मैं आपको एक और CECRET CHEAT CODE बताता हूँ जो कि काफी कम लोगों को पता है। तो आपको RGS TOOL में लिखना है F A N O N, fan on लिखोगे तो भाई पंखा चालू हो जाएगा। और अगर आपको इसको ऑफ करना है तो आपको फिर से टाइप करना होगा फैन ऑफ, ठीक है, F A N O double F, fan off लिखोगे तो यहाँ पर पंखा ऑफ हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको लैंप चालू करना है ना, सामने जो लैंप पड़ा है, तो उसके लिए आपको सिंपली डायलर में जाना है और यहाँ पर नाइन टाइप कर देना है, ठीक है। डायल करोगे तो यहाँ पर ये नाइट होगी और ये लैंप ऑटोमेटिकली जल जाएंगे। यहाँ पर कोई बटन वगैरह नहीं होता है। ये देखो ये तीन लैंप ऑटोमेटिकली जल जाते हैं। और अगर आप इन लैंप को ऑफ करना चाहते हो तो आपको फिर से नाइन डायल कर देना, दिन हो जाएगा और ये लैंप ऑफ हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आप फोन और बटन्स को हाइड करना चाहते हो तो आपको RGS TOOL में जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है you I of, ठीक है। You I of type करोगे और राइट करोगे तो यहाँ पर देखो बटन की जो ट्रांसपेरेंसी थी वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। इसके अलावा गाइज अगर आप वापस इसको लाना चाहते हो तो आपको यहाँ पर लिखना होगा U I on, RGS tool में लिखोगे और यहाँ पर सारे बटन्स वापस आ जाएंगे। इसके अलावा अगर आप गेम को कहीं पर भी लोड करना चाहते हो ना तो आपको RGS TOOL में जाना है और देखो यहाँ पर अभी मैं बाहर खड़ा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा S A V E, RGS tool में लिखा एस ए वी ई। उसके बाद गाइस गेम को बैक कर दिया। अब गाइस वापस यहाँ पर मैं फ़ोन ओपन करता हूँ और RGS TOOL में जाके यहाँ पे लिखता हूँ L O A D load. तो देखना गाइस जहाँ पर मैंने गेम को सेव किया था वहीं पर मैं दोबारा से स्पॉन हो जाऊंगा। तो ऐसे में आप कहीं पर भी अपने कैरेक्टर को सेव कर सकते हो और उसी पोजीशन को आप वापस से लोड भी कर सकते हो। अब गाइस बहुत ही ज़्यादा CECRET CHEAT CODE, आपको RGS TOOL में जाना है और यहाँ पर टाइप करना है जे ई टी जेट। ये आप टाइप करोगे ना और राइट करोगे तो थोड़ी देर बाद है ना आपको थोड़ा सा वेट जरूर करना पड़ेगा। तो आपको थोड़ी देर बाद हवा में एक है ना जेट उड़ता हुआ दिखाई देगा। देखते हैं अभी यहाँ पर आया है या फिर नहीं, कहीं तो होगा ना। आजा भाई आजा, कहीं पर तो आया। वो रहा देखो गाइस, वो रहा वहाँ पर। और कभी-कभी है ना नीचे ज़मीन पे जाके टकरा के फट जाता है, लेकिन इस बार इसने टर्न ले लिया यार। देखो कितना ज़्यादा बड़ा है। इसके अलावा गाइस आप है ना जितना मर्जी उतना जेट को बुला सकते हो। लाइक आपको बार बार टाइप करना है जेट जेट जेट। देखो मैं आपको सामने टाइप करके दिखाता हूँ, जेट मैंने दो बार लिख दिया, तीन बार लिख दिया, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पर मैं चौथी बार भी लिख रहा हूँ जेट जेट, भाई जेट के दुकान लगा दी यहाँ पर पूरी मैंने। अब देखना कितने सारे जेट आएंगे अभी आसमान में, दिख रहा है या नहीं? ओके देखो एक दो, दो तो सामने ही दिख रहे हैं बिल्कुल, एक तीसरा वो जा रहा है वहाँ पर, और चौथा, चारों के चार आ चुके हैं भाई, चारों हवा में उड़ रहे हैं। और अगर आपके पास आने पर इन पर फायर करते हो ना तो ये नीचे जाके गिर भी जाते हैं। ओके ये डैमेज हुआ और वो नीचे जाके गिर गया, दिखा नहीं यार, कहीं तो ब्लास्ट हो गया जाके। बाकी ये सारे भी अपने आप जाकर ब्लास्ट हो जाते हैं। ऑल राइट गाइज, अब यहाँ पर एक लास्ट RGS टूल का CHEAT CODE बचा हुआ है। तो गाइज अगर आपके शोरूम में इस तरह से कार नहीं आ रही ना, लाइक सुपर कार, सुपरा वगैरह, यहाँ पर काफ़ी सारी कार पड़ी है, तो आपको यहाँ पर RGS टूल में जाना है और यहाँ पर लिखना है car buy, C A R B U Y, car buy लिखोगे तो यहाँ पर एक CHEAT CODE एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद आपको गेम को रीस्टार्ट करना है और वापस से इसी लोकेशन पे आना शोरूम की, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कार देखने को मिल जाएगी। अब गाइस अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है ना तो भाई ये वाला इमोजी जरूर कमेंट कर देना, ताकि मुझे भी पता चल जाए कि मेरे बंदे सारी वीडियोस देखते हैं, ठीक है। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye and love you all.